हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार, प्रणाम, आदाब, सत श्री अकाल। स्वागत है आप सभी का TGT PGT Adda247 YouTube channel पे और मैं आपका biology and chemistry faculty Amit Singh आप सभी के सामने हाजिर हो चुका हूं। तो क्या हम तैयार हैं बैक्टीरिया और फंगी के क्वेश्चंस लगाने के लिए? Are we ready? फटाफट से सारे लोग हाँ ना में जवाब दे देंगे। Am I audible and visible to you all? Nishu, Priyanshi, Roshni, Priyanka Gautam, welcome to the session guys. तो आज की हमारी जो टॉपिक है, जो टॉपिक ऑफ डिस्कशन है, मुझे उम्मीद है मेरी आवाज़ आप सब तक पहुंच रही है। मेरी आवाज़ पहुंच रही है ना? राइट, ओके। तो आज हम एमसीक्यू करने वाले हैं बैक्टीरिया और फंगी पे, जिसे हम जीवाणु हिंदी में कहते हैं और फंगी को हम कवक कहते हैं। ठीक है, study of bacteria is called bacteriology and study of fungi is called mycology. इसके स्टडी को हम क्या कहते हैं? इसके स्टडी को हम माइकोलॉजी कहते हैं। बिलोंग्स टू किंगडम, किस किंगडम को बिलोंग करता है ये? जिस साम्राज्य को बिलोंग करता है उसे हम कहते हैं माइकोटा। माइकोटा फैमिली को बिलोंग करता है। एंड बैक्टीरिया की स्टडी को हम क्या कहते हैं? बैक्टीरियोलॉजी। रॉबर्ट कोच ने ही बताया था कि जीवाणु ही बीमारी का कारण होता है, उसीलिए उनसे उन्हें नोबेल प्राइज से नवाजा भी गया। और रॉबर्ट कोच ने ही कुछ पोस्टुलेट्स दिए थे जिसे हम कोच पोस्टुलेट्स के नाम से जानते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल स्क्रीन पे आने जा रहा है। The first question is this, ध्यान से पढ़िए। Which kingdom was introduced in four kingdom classification and who proposed it? सवाल है कि कौन सा साम्राज्य, कौन सा साम्राज्य चार साम्राज्य वर्गीकरण में आ, शामिल किया गया है और इसका प्रस्ताव किसने दिया? प्रोटिस्टा कोपलैंड द्वारा। तो फोर किंगडम क्लासिफिकेशन, तो फोर किंगडम क्लासिफिकेशन किसने दिया है? कोपलैंड। तो जहां भी विटेकर और लीनियस है वो ऑटोमेटिकली रॉन्ग हो जाएगा। तो बी और सी तो गड़बड़ हो गया, कोई दिक्कत और तकलीफ वाली तो बात नहीं है। और कोपलैंड ने प्रोटिस्टा को दिया था? नहीं, Protista was given by Ernst Haeckel. Ernst Haeckel ने प्रोटिस्टा के बारे में बताया था, अर्नस्ट हीकल ने, और मोनेरा को कोपलैंड ने। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number D will be the right answer. किसी को कोई समस्या?
Option number D will be the right answer. कोई दिक्कत नहीं है, यस और नो? फटाफट से सेशन को लाइक करें, शेयर करें ताकि सारे लोग पार्टिसिपेट कर पाए। अगला सवाल question number 2, select correct match with respect to Whittaker system of classification. Whittaker की जो वर्गीकरण है, विटेकर ने कौन सा वर्गीकरण दिया था? विटेकर ने 5 किंगडम क्लासिफिकेशन दिया था। तो 5 किंगडम क्लासिफिकेशन जो विटेकर ने दिया था उसके अनुसार सही बयान क्या है? Monera unicellular, osmotroph, producers and decomposers होते हैं, ट्रू सेलुलिक, सेल्यूलोजिक सेल वॉल होता है, प्रोटिस्टा यूनिसेल्युलर होते हैं, यूकैरियोटिक होते हैं, फोटो ऑटोट्रॉफ होते हैं, केमो ऑटोट्रॉफ भी होते हैं, कवक multicellular, loose tissue, eukaryotic, osmotroph, chitinous wall and Animalia multicellular, eukaryotic, organ and organ system, holozoic and no saprobic. Saprobic मतलब सैप्रोजोइक, जो, अ, सड़े गले पदार्थों पे आधारित ना हो। क्या होगा जवाब? ए, बी, सी और डी। प्रियंका, प्रियांशी, गरिमा, अनु, जवाब दीजिए फटाफट से। ए, बी, सी और डी। करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? करेक्ट मैच बताइएगा। फंगी मल्टीसेल्युलर और लूज टिश्यू, ठीक है, यूकैरियोटिक भी होता है और ऑस्मोट्रॉफिक भी होता है, किटिनस, चिटिनस सेल वॉल भी होता है। Protista photoautotrophic, chemoautotrophic, eukaryotic, unicellular, unicellular है, यूकैरियोटिक है, फोटो ऑटोट्रॉपिक, लेकिन रसायन, अ, संश्लेषी नहीं होता। तो according to Whittaker system of classification कवक को लाया गया था, ना कि प्रोटिस्टा को। प्रोटिस्टा को दिया था किसने? प्रोटिस्टा को दिया था अर्नस्ट हीकल ने, मोनेरा को कोपलैंड ने। और एनिमेलिया के अगर हम विशेषताओं को देखें तो मल्टी सेल्यूलर होता है, यूकैरियोटिक होता है, ऑर्गन एंड ऑर्गन सिस्टम होता है, होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन या नो सैप्रोजोइक। आपको बताया correct match with respect to Whittaker system, तो क्या विटेकर ने एनिमेलिया को बताया था क्या? नहीं बताया था ना, विटेकर ने तो फंगी को बताया था। सबसे पहले टू किंगडम क्लासिफिकेशन कैरोलस लीनियस ने दिया, three kingdom classification Ernst Haeckel ने दिया, फोर किंगडम क्लासिफिकेशन कोपलैंड ने दिया, फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन विटेकर ने दिया। तो टू किंगडम क्लासिफिकेशन में प्लांट्स एंड एनिमल्स थे, थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन में अर्नस्ट एंड हीकल ने प्रोटिस्टा को जोड़ा, कोपलैंड ने मोनेरा को जोड़ा, विटेकर ने फंगी को जोड़ा। तो फंगी के बारे में लिखी गई सारी बयान जो है वो सही है। तो correct option will be option number C. अगले सवाल पे चलते हैं, question number 3। Domain Eukarya includes how many kingdoms? Eukarya में कितने किंगडम्स आते हैं? 2, 3, 1 या 4? अब ये सवाल का जवाब वही दे पाएगा जिसने कार्ल वीज की क्लासिफिकेशन पढ़ी है, 6 किंगडम क्लासिफिकेशन। फटाफट से जवाब दीजिए। 31 people are live and I can see only and only and only 9 likes.
Why is that so? ऐसा क्यों है भाई? मेरा पढ़ाया हुआ समझ नहीं आता, बायोलॉजी से इंटरेस्ट खत्म हो गई है, या मैं ये समझ लूं कि पीजीटी एस्पिरेंट्स अब पढ़ने में रुचि नहीं रख रहे, टीजीटी एस्पिरेंट्स अब पढ़ने में रुचि नहीं रख रहे, क्या कहा जाए बताइए। मैंने कल ही बताया था कि थोड़ी सेहतमंद लग रही है, लेकिन आज सेहतमंद होने के बावजूद मैंने हिम्मत बांधी और आपके लिए फिर से आठ बजे सेशन में आ गया इंपॉर्टेंट बैक्टीरिया एंड फंगी के ऊपर क्वेश्चंस को लेके। फटाफट से बताइए क्या होगा जवाब। अगर आप कार्ल वीज की क्लासिफिकेशन देखेंगे जो कि सिक्स किंगडम क्लासिफिकेशन है, तो कार्ल वीज ने जो सिक्स किंगडम क्लासिफिकेशन दिया है, उस सिक्स किंगडम क्लासिफिकेशन के मुताबिक कार्ल वीज ने किसमें बांटा पूरे जीवित जगत को? आर्केया, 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 उसके बाद यू बैक्टीरिया जिसे हम ट्रू बैक्टीरिया कहते हैं, और तीसरे को यू कैरिया कहा। तो आरके बैक्टीरिया में आ गए methanogens, thermoacidophiles and halophiles. Eubacteria आपकी ट्रू बैक्टीरिया हो गई। इसके अलावा कौन बचा? प्रोटिस्टा, फंगी, प्लांटी, एनिमेलिया। तो इसमें बचा कौन? Protista, Plantae, fungi and Animalia. मतलब यूकैरिया में कितने आते हैं? चार डोमेन शामिल होते हैं। Option number D will be the right answer. कितने लोगों ने जवाब दिया? इति का जवाब था ए और आपका जवाब गलत था। Option number D will be the right answer. अगले सवाल पे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन नंबर फोर क्या कहता है? Bacteria are considered primitive organisms because they, bacteria को प्रिमिटिव uh, ऑर्गेनिजम्स कहा जाता है क्योंकि they possess incipient nucleus. Bacteria के अंदर जो न्यूक्लियस होता है उसे हम न्यूक्लॉइड या जीनोफोर या फाइब्रिलर न्यूक्लियस या इंसिपिएंट न्यूक्लियस भी कहते हैं। Are small microscopic plants which are not seen by the naked eyes, cause serious diseases to human being, domesticated animals and crop plants, produces endospores which are very resistant to adverse conditions. बताइएगा। तो ये प्रिमिटिव ऑर्गेनिजम्स हैं और साथ ही साथ इनमें इंसिपिएंट न्यूक्लियस होता है। तो चौथे सवाल का जवाब आई गेस सभी को पता चल गया होगा। The correct option is yes Saru, you are correct. The correct option is option number A. They are small microscopic plants तो नहीं है। They cause serious diseases to human being, domesticated animals. सिर्फ सीरियस डिजीज ही कॉज नहीं करते, they are also beneficial to human as well. तो ऑप्शन नंबर सी भी पूर्णतया सही नहीं है। Produce endospores which are very resistant to adverse conditions, but there are also bacteria who produce, uh, reproduce in um, uh, favorable conditions as well. तो पूर्णतया ऑप्शन नंबर डी भी सही नहीं था। जो करेक्ट ऑप्शन था वो सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन नंबर ए था।
This is what PGT is considered. जब भी हम पीजीटी की बात करते हैं तो पीजीटी का मतलब क्या हो जाता है? पीजीटी मतलब आपकी नॉलेज कितनी बेहतर है। टीजीटी में आपने क्या सीखा है, तो उसमें हकीकत हकीकत पूछा जाता है कि सच क्या है। लेकिन पीजीटी में हकीकत कितना ज्यादा सच है, इस पर थोड़ा फोकस किया जाता है। यही डिफरेंस होता है टीजीटी और पीजीटी में। I hope you are getting it. अगले सवाल पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, 70S ribosomes. तो ये मत सोचना बैक्टीरिया का मतलब कि कॉकस शेप, स्फेरिकल शेप, ये सब पूछता रहेगा पीजीटी में। नहीं, पीजीटी में थोड़ी सी लेवल हाई होने वाली है और जो लेवल हाई होगी वो मैंने आपको बता दिया। हर क्वेश्चन में आप देखोगे काफी सारी नई नई चीजें आप देखने को मिलेगी। और आज देखते हैं आपकी परफॉर्मेंस 30 सवालों में बैक्टीरिया और फंगी पे कैसी होगी, क्योंकि आपको हर दिन 24 घंटे पहले बता दिया जाता है कि आपकी अगली टॉपिक क्या है। और अगर बच्चे आप 24 घंटे पहले टॉपिक जान लेते हो और उसके बाद अगर आप ढंग से नहीं पढ़ रहे हैं, इंस्पाइट कि आप जानते हैं कि आपको एक पीजीटी की सीट चाहिए, तो यहां से आपको मोटिवेशन मिलने वाली है आज के पेपर से। 70S ribosomes, chromatophores and circular DNA, ये किसमें पाए जाते हैं? यूकैरियोट्स, प्रोकैरियोट्स, सम प्रोकैरियोट्स या some eukaryotes and some prokaryotes. क्या होगा जवाब फटाफट से? आ, अंजलि ने दिया है जवाब डी और अंजलि आपका जवाब डी गलत है। सम यूकैरियोट्स, राइबोसोम्स, यूकैरियोट्स में राइबोसोम 70S है कि 80S है? तो इसका सही जवाब क्या होना चाहिए था? फाइव का सही जवाब होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि 70S ribosomes और सर्कुलर डीएनए किसमें पाया जाता है? प्रोकैरियोट्स में ही पाया जाता है। नेकेड सर्कुलर डीएनए बैक्टीरिया के बारे में भी बताया है, पढ़ाया गया है। श्रुति का जवाब बहुत सही, option number C is the right answer. Option number A, B और डी गलत हो जाएगा। तो देखिए कहां गड़बड़ी हो रही है। ऐसा लग रहा है कि सवाल सही है लेकिन नहीं, गलतियां काफी हो रही हैं। अगले सवाल पे चलेंगे, question number six. There is no alternation of generation, और कोई भी ऐसा सवाल होना तो पूछते रहना। There is no alternation of generation in Escherichia coli because of the absence of. Escherichia coli में, मतलब ई कोलाई में किसी किसकी अनुपस्थिति के कारण पीढ़ी का कोई विकल्प नहीं होता? सिंगैमी, रिडक्शनल डिवीजन, कंजुगेशन या both one and two are correct. Question number six बताइएगा। ई कोलाई में ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन क्यों नहीं देखा जाता? Because of the absence of A, B, C और डी।
Question number six, A, B, C और डी। और, अ, सवालों का जवाब आप क्वेश्चन नंबर्स के साथ दें तो वो ज्यादा बेहतर रहेगा। श्रुति का जवाब इस बार ऑप्शन नंबर बी आया है और आपका जवाब ऑप्शन नंबर बी गलत है। तो जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर बी दिया है बेटा आपका जवाब गलत है। इति नो आइडिया मतलब यहां कुछ सीखने को मिलेगा, जहां भी कोई आइडिया नहीं है मतलब यहां कुछ सीखने को मिलेगा। और यहां आपको यह सीखने को मिलता है कि ई कोलाई में कोई ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन नहीं होता क्योंकि उनमें सिंगैमी भी होता है और रिडक्शनल डिवीजन भी होता है। तो ऑप्शन नंबर ए अकेला सही नहीं था, ऑप्शन नंबर बी भी अकेला सही नहीं था, ऑप्शन नंबर सी तो गलत ही था, option number D is the correct option. So correct option is option number D. तो इसका रीजन क्या है कि there is no alternation of generation is in E coli because of absence of reductional division और सिंगैमी, ये दोनों ही नहीं होती, जो कि सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिजम्स की प्रॉपर्टी है। ठीक है, अगले सवाल की तरफ चलेंगे। अगला सवाल है question number seven. What is question number seven? Question number seven कहता है branched chain lipids occur in the cell membrane of. Branched chain lipids occur in the cell membrane of. शाखित श्रृंखला लिपिड किसकी कोशिका झिल्लियों में पाया जाता है? मिथानोबैक्टीरियम, माइकोप्लाज्मा, एक्टिनोमाइसेटिस या फिर स्ट्रेप्टोमाइस, स्ट्रेप्टोमाइसिस। बताइए, ये सब बैक्टीरिया के टाइप्स हैं, स्ट्रेप्टोमाइसिस है ना, ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स बनती है। बताइएगा क्या होगा जवाब, ए, बी, सी या डी। ब्रांच्ड चेन लिपिड्स किनकी कोशिका झिल्ली में पाई जाती है? अगर आपने आरके बैक्टीरिया को ढंग से पढ़ा होगा तो आपको यह जवाब मिल जाता, क्योंकि archaebacteria are highly resistant because of the presence of calcium dipicolinate within them and they are nothing but they are branched chain lipids which is present within the cell membrane of archaea bacteria. और इनमें आरके बैक्टीरिया आपको कौन दिख रहा है? ए, बी, सी और डी। नीलम राहुल आपका जवाब बिल्कुल सही। आरके बैक्टीरिया इनमें मिथानोजेंस हैं जिसे हम मिथानोबैक्टीरियम भी कहते हैं। बाकी इनमें से कोई ब्रांच चेन लिपिड्स अपने सेल मेम्ब्रेन में नहीं पोजेस करता। So correct option goes to option number A. सवाल अच्छे हैं। Can I have a comment for the questions? Preeti Indora, welcome to the class. सवाल आज के अच्छे हैं, नए हैं, सीखने को कुछ मिल रहा है, हाँ या ना? Comment box. 35 people live and only 17 likes. Cyanobacteria do not possess. Cyanobacteria are those organisms which produce, which are the first organisms which produced oxygen on earth. तो साइनोबैक्टीरिया के पास क्या नहीं होता? जीन रिकम्बिनेशंस नहीं होता, प्लाज्मिड नहीं होता, पिगमेंट्स यानी रंजक नहीं होता, या फिर फ्लैजेला लोकोमोटरी ऑर्गन नहीं होता। क्या नहीं होता?
बहुत ज्यादा अच्छे हैं ये, बहुत ज्यादा अच्छे के लिए नहीं कराया जा रहा है। टफ हैं क्वेश्चंस बट नए हैं। Try to understand, they are new questions जो कि बैक्टीरिया से पूछा जा सकता है। ये वो इंफॉर्मेशन है जो शायद आप नहीं जानते जीवाणुओं के संबंध में, ठीक है। सायानोबैक्टीरिया में मैं बताऊं, जीन रिकम्बिनेशन भी होता है, प्लाज्मिड्स भी उनमें मौजूद होती हैं और रंजक भी मौजूद होते हैं। तभी तो सायानोबैक्टीरिया को ब्लू ग्रीन एल्गा भी कहा जाता है, बीजीए भी कहा जाता है। लेकिन इनमें अगर कुछ मौजूद नहीं है तो वो है फ्लैजेला। तो एक आपको और जानकारी मिलती है कि सायानोबैक्टीरिया में प्लाज्मिड, पिगमेंट्स और जीन रिकम्बिनेशंस तीनों ही मौजूद होते हैं, लेकिन फ्लैजेला एब्सेंट होती है। So correct option goes to option number B. Next question, question number 9। ध्यान से पढ़िएगा कि एक जीवाणु की कोशिका हर एक मिनट में विभाजित होती है। एक कप को, एक कप की एक चौथाई भरने में 15 मिनट का समय लगता है। किसके द्वारा? जीवाणुओं द्वारा। तो कप को भरने में कितना समय लगेगा? A bacterial cell divides, I am speaking again in English, a bacterial cell divides every minute. हर मिनट में एक बैक्टीरियल सेल डिवाइड हो रही है। It takes 15 minutes to fill a cup. एक मिनट में वो एक कप को अपने विभाजन की वजह से भर देते हैं, तो कितना समय लगता है कप को पूरा भर देने में, बताइएगा क्या होगा। तो आपको क्या बोला है, 1/4 ऑफ कप कितना लगता है 15 मिनट में, तो पूरा कितना लगेगा, आधा कप कितना लगेगा ये बताइए। न्यू एंड टफ क्वेश्चंस, देखते हैं किसकी गणित कितनी अच्छी है, है ना। सारे लोग आयुष सर से भी पढ़ते हो मैथमेटिक्स, कुछ लोग, अ, यूजीसी वगैरह की प्रिपरेशन करते होगे तो रजत सर से भी पढ़ते होगे। काफी सारे लोग मैथमेटिक्स पढ़ रहे हैं ना, अपनी पेपर 1 की भी तैयारी कर रहे हैं, तो थोड़ी सी मैथमेटिक्स लगाइए, देखते हैं कि आपकी जागरूकता कितनी है। इसमें जवाब आ रहा है बी, किसी का सी। हे भगवान, सी मतलब डायरेक्ट कर दिया कि एक चौथाई में इतना लगा होगा तो पूरे भरने में 1/4 में 15, तो पूरे में 15 इंटू फोर साठ। सवाल को देखिए, बोला है bacterial cell divides every 1 minute, तो 1/4 बटा, बना है 15 मिनट में, तो आधा कप अगला एक मिनट मतलब 16 मिनट में ना, 16वें मिनट में भरेगा, तो फुल कितना में भरेगा? ए भगवान, 17 मिनट में। दिमाग लगा दिया गणित वाला। क्या ऐसे जीवाणु बढ़ेगा? तो क्या आपको लगता है कि इस धरती पर जगह बचती? हाय तौबा। The correct answer goes to option number 4. Bio वाले चाचा 15 minutes 1 by 4, 16 minutes 1 by 2 and 17 minutes 1 by 1. क्या बात है, बहुत बढ़िया।
अगला सवाल question number 10, highly resistance nature of endospore is due to presence of. Highly resistant endospore क्यों होता है? मैंने आपको दो तीन बार बताया, इस जवाब, इस सवाल का जवाब दीजिए। Because of dipicolinic acid and peptidoglycan in spore coat, peptidoglycan in exosporium, dipicolinic acid and calcium in cortex और dipicolinic acid and calcium in cell membrane. क्या होगा जवाब? इतनी रिपीट कर दूं, इसमें रिपीट जैसा कुछ नहीं था। अगर एक चौथाई कप, एक चौथाई कप 15 मिनट में भरता है और सवाल में बोला कि बैक्टीरियल सेल हर मिनट डिवाइड कर रहा है, तो अगली बार जब डिवाइड करेगा तो फिर भरेगा, तो 16वें मिनट में आधा भर देगा और 17वें मिनट में वो क्या करेगा, डिवाइड करेगा तो फिर पूरा भर देगा, क्योंकि डिवाइड होना मतलब डबल हो जाना। तो एक चौथाई जब डिवाइड हुआ तो आधा भर गया ना, और जब आधा अगले मिनट डिवाइड किया तो पूरा भर गया। समझ आया नहीं आया? इति इज दैट क्लियर? श्रुति और बाकी लोग सभी को क्लियर है? फटाफट से जवाब दें। पारुल, दिव्या, संतराम, काव्या, सभी को क्लियर है कि अगर आधा भरता है 15 मिनट में तो हर एक मिनट में डिवाइड कर रहा है, तो अगली बार जब डिवाइड करेगा तो जो एक चौथाई है वो डिवाइड किया तो एक आधा हुआ, मतलब डबल हो गया ना, और जब आधा भरा तो फिर अगली बार डिवाइड किया तो 17वें मिनट में तो पूरा भर जाएगा। इस सवाल का जवाब दीजिए। Highly resistant nature of endospore is due to presence of. सवाल का जवाब क्वेश्चन नंबर के साथ दें कृपया, आप सबसे निवेदन होगी। Highly resistant nature of endospore is due to presence of dipicolinic acid and peptidoglycan in spore coat, peptidoglycan in exosporium, dipicolinic acid and calcium in cortex, dipicolinic acid and calcium in cell membrane. What is the correct answer? The correct answer goes to option number C, dipicolinic acid और कैल्शियम कॉर्टेक्स में मौजूद होती है। एंडोस्पोर इसीलिए हाईली रेजिस्टेंट होता है। It is not due to the presence of peptidoglycan. Peptidoglycan उनके सेल मेम्ब्रेन में मौजूद होता है, not within the endospore. Peptidoglycan in exosporium जी नहीं, डिपिकोलिनिक एसिड जो उसको हाईली रेजिस्टेंट बनाती है, तो डिपिकोलिनिक एसिड को तो कैसे भी बताना था, उसके साथ कैल्शियम के जो आयंस होते हैं कॉर्टेक्स में वो उसको हाईली रेजिस्टेंट बनाते हैं, तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अगला सवाल है question number 11, C will be the right answer. Question number 11 क्या कहता है? Endospores formed by certain bacteria are actually meant for, यहां पे यार, आ, अच्छा ठीक है, सही है, लैंग्वेज सही है। एंडोस्पोर्स जो कि कुछ जीवाणु बनाते हैं, उनका असलियत में कार्य क्या है? प्रजनन का, चिरंतन यानी पेरिनेशन का, बायोलुमिनेसेंस यानी एक जीवाश्म की एक ऐसा गुण जिससे वो प्रकाश को चमकाता है, property of a living being which emits light, bioluminescence और रेड स्नो फॉर्मेशन, लाल बर्फ का निर्माण। क्या होगा जवाब? क्वेश्चन नंबर 11, फटाफट से जवाब दीजिए। ए, बी, सी या डी?
Endospores formed by certain bacteria are actually the means for, are actually means of what? Sir ये कंटेंट एनसीईआरटी 11th में नहीं है, आपने बहुत टफ क्वेश्चंस डिजाइन किए हैं आज। इति पीजीटी कैंडिडेट्स के लिए जो सिलेबस होती है वो पोस्ट ग्रेजुएशन तक की आती है। तो आज अगर कल आपने ध्यान दिया होगा तो बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में मैंने बैक्टीरिया और फंगी के क्वेश्चंस कराए थे। आज मैंने अगर बैक्टीरिया और फंगी फिर से डाला था तो इसका मतलब था कि कल टीजीटी पोर्शंस ज्यादा था और आज पीजीटी वाला ज्यादा है, जिसमें प्लस टू के बाद ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन भी आने वाला है। बायो वाले चाचा आपका जवाब बिल्कुल सही है। एंडोस्पोर्स जो कुछ जीवाणु बनाते हैं they are meant for perennation, यानी अंदर बढ़ने के लिए वो इसका निर्माण कराते हैं। Will that be clear? Monika Rahul का जवाब गलत है, नीलम राहुल, बाकी बायो वाले चाचा और मोनिका सैनी का जवाब बिल्कुल सही है। और एक बात और सभी से रिक्वेस्ट रहेगी कि कृपया एक दूसरे के जवाब को कॉपी ना करना। गलत होगा तो कम से कम मैं पहचान पाऊंगा कि हाँ कौन से बच्चे में थोड़ी कमी आ रही है, ताकि उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दिया जाए। कब? जब पेड क्लासेस चल रही हो, है ना। कुछ बच्चे होते हैं जो ध्यान लगाते हैं, कुछ बच्चे होते हैं कि ध्यान लगाने के बाद भी कुछ पॉइंट्स को पकड़ नहीं पाते, तो वो काम हमारा आ, समझना है। लेकिन आप खुद को ही धोखा दोगे तो कोई फायदा है नहीं, ठीक है। आज पीजीटी नहीं टीजीटी पीजीटी दोनों है, सारे टीजीटी पीजीटी लेवल के क्वेश्चंस नहीं है। Select an incorrect statement for F plus bacteria. F plus को हम क्या कहते हैं? ये प्लस जैसे ही आएगा इसका मतलब इसके अंदर फर्टिलिटी फैक्टर है। अब ये देखो ना, टीजीटी का सवाल है, इसके अंदर फर्टिलिटी फैक्टर प्रेजेंट होता है और जिसके अंदर फर्टिलिटी फैक्टर प्रेजेंट होता है वो डोनर बन जाता है। इसी को हम कहते हैं जेनेटिक रिकम्बिनेशन मेथड। बताइएगा, yes it is useful for TGT, कैसे नहीं यूजफुल है, बहुत ज्यादा यूजफुल है। Select an incorrect statement for F plus bacteria. It has F plasmid, only somatic pili are present. It is considered as donor bacterium or it cannot conjugate with another F plus form. What will be the right answer? बताइए। इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछा है, इनकरेक्ट क्या है? नहीं पता। ये इनकरेक्ट है। सोमैटिक पिलाई का मौजूद होना ये गड़बड़ है। बाकी F प्लस बैक्टीरिया के पास F प्लाज्मिड होगा, it is considered as donor bacterium, मैंने बता ही दिया, and it can not conjugate with another F plus form, वो हमेशा कंजुगेट करेगा तो F माइनस जो एक्सेप्टर होगा उसके साथ कंजुगेट करेगा। आधी बातें तो मैंने बता दी थी। बायो वाले चाचा आपका जवाब ऑप्शन नंबर डी गलत था, इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी। मतलब ये तीनों सही थे, गलत क्या था? ऑप्शन नंबर बी था, तो गलत हमें निकालना था, तो सही जवाब option number B is the right answer. Somatic pili are only form, this was wrong. अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 13, क्वेश्चन नंबर 13 क्या कहता है? Sea water glows during night mainly due to the occurrence of. समुद्र का पानी रात के समय मुख्यतः किस घटना के कारण चमकता है? फेसबुक, इंस्टाग्राम पे काफी सारे रील्स आप देखते हो कि समुद्र किनारे कुछ लोग जा रहे हैं, वाटर को डिस्टर्ब कर रहे हैं, तो वाटर पूरी ब्लू सी या रेड सी हो जा रही है। Why it happens? Divya, TGT में होना तो शायद नहीं पढ़ाया होगा। Sea water glows during night mainly due to the occurrence of Gonyaulax, Noctiluca, Euglena या Cyclotella. क्या होगा जवाब? अब यही लिखते मत चलिए कि सर टफ लग रहा है, टफ लग रहा है, सीखिए ना, सिखा रहा हूं ना। ये एमसीक्यू पे क्यों प्रैक्टिस होती है? So that you learn something. No बेटा, सी वाटर रात को इसलिए चमकती है क्योंकि उसमें नॉक्टिलुका प्रेजेंट होती है। Option number B is the right answer, not Gonyaulax, it is Noctiluca. सभी का जवाब ऑप्शन नंबर ए आया है। अनु बुगैलिया ने जवाब बिल्कुल सही दिया है। It is due to the presence of Noctiluca, जिसके वजह से समुद्र का पानी रात को चमकता है, इट ग्लोज ड्यूरिंग नाइट, है ना। अगला सवाल question number 14, rejuvenescent spores of diatom is diploid and statospore, diploid and auxospore, haploid and statospore या फिर हैप्लॉइड एंड एक्सोस्पोर। क्या होगा जवाब? ये पीजीटी का सवाल है, फुल एंड फुल पीजीटी का ये सवाल है। Option A is red tide, yes Iti Sharma बिल्कुल। एंड नॉक्टिलुका की वजह से समुद्र का पानी रात में ग्लो करता है, चमकता है, ठीक है ना। बताइए क्या होगा जवाब? Rejuvenescent spore of diatom is diploid and statospore, haploid and exospore, haploid and statospore या फिर it is diploid and auxospore. The correct answer is option number D. Diploid होती है and auxospore present होती है, उस स्पोर को हम ऑक्सोस्पोर कहते हैं and it is in diploid condition. घबराइए नहीं, ज्यादा दिन नहीं बचा, आज पहली तारीख है, ठीक आज से 9 दिन बाद आपको ये सारे इंफॉर्मेशंस पीजीटी के क्लास में बताए जाने वाले हैं। इन सब सवालों को देख के क्या पढ़ने की ललक बढ़ रही है ये बताइए, या डर लग रहा है? इन सब सवालों को देख के पढ़ने की ललक बढ़ रही है कि नहीं? अगले सवाल की ओर चलते हैं। Leucosin chrysolaminarin is a carbohydrate which is stored as reserve food in case of. Leucosin किसके अंदर एक भंडारित भोजन के रूप में स्टोर होता है जो कि एक कार्बोहाइड्रेट है? डायटॉम्स में, यूग्लिना में, डाइनोफ्लैजिलेट्स में या फिर पैरामेशियम में, किसमें मौजूद होता है? ए, बी, सी या डी?
फटाफट आपकी यहां थोड़ी बहुत मैं हेल्प कर देता हूं। डाइनोफ्लैजिलेट्स में कार्बोहाइड्रेट्स एंड ऑयल स्टोर होते हैं, ठीक है, ये एक सवाल रहेगा। वैसे इसका जवाब ये नहीं है, और पैरामीशियम भी नहीं होगा क्योंकि इसमें स्टोर होती है ग्लाइकोजन के ग्रैन्यूल्स। तो ऑप्शन नंबर देखो सी और डी तो नहीं होगा, मैंने 50-50 कर दिया है। अब तो बताइए क्या होगा जवाब? Leucosin is a carbohydrate which is stored as reserve food in case of diatoms. Euglena में the food which is stored, उसका नाम ध्यान रखना पैरामाइलॉन नाम होता है। इसमें जो रिजर्व फूड है उसका नाम है पैरामाइलॉन। पता नहीं आगे कोई बताए ना बताए। Paramylon is the reserve food in case of Euglena. In case of paramylon नहीं, बायो वाले चाचा आप सही कह रहे थे, it is called paramylon starch. तो paramylon starch in Euglena, dinoflagellates में कार्बोहाइड्रेट्स एंड ऑयल, एंड पैरामीशियम में ग्लाइकोजन के ग्रैन्यूल्स जो होते हैं वो ये होते हैं। बिल्कुल diatoms and desmids come under chrysophytes, बिल्कुल क्राइसोफाइट्स के अंदर ही आते हैं। अगले सवाल की तरफ चलें। Can are we ready to move ahead? अगला सवाल, question number 16। Flagellation in Euglena is uniflagellation and stichonematic. जो शब्द नहीं पता वो हमसे पूछो, मैं बताने के लिए ही खड़ा हूं। Flagellation in Euglena is uniflagellation and stichonematic, isokont and whiplash type, heterokont and whiplash type, and heterokont और stichonematic. क्या होगा जवाब? हेटेरोकॉन्ट का मतलब होता है दो फ्लैजेला लेकिन अलग अलग साइज का, दो two flagella of different sizes. मैं थोड़ा सा इसमें मदद कर दे रहा हूं ताकि थोड़ा सा आपको समझ में आए। And what is the meaning of this stichonematic? इसका मतलब होता है कि एक साइड में इट इज मास्टिगोनिमस, मास्टिगो का फॉर्मेशन होता है, दैट इज कॉल्ड स्टिकोनेमैटिक। तो one sided mastigonemes, one sided mastigonemes होता है। अब बताइए फ्लैजिलेशन यूग्लिना में कैसा देखा जाता है? It is heterokont and stichonematic, heterokont and whiplash. Whiplash एक साथ जैसे मछलियों की होती है ना, उसे हम विप्लैश मूवमेंट कहते हैं। तो जब हेटेरोकॉन्ट होगा तो विप्लैश नहीं हो सकता, और अगर वन साइडेड होगा तो हेटेरोकॉन्ट में हो सकता है क्योंकि इरेगुलर साइज होते हैं। यूनिफ्लैजेलेट में स्टिकोनेमेटिक हो ही नहीं सकता और आइसोकॉन्ट में विप्लैश नहीं होगा क्योंकि विप्लैश में दो ऐसे ऐसे मूवमेंट करते हैं। तो पहला दूसरा गलत था, तीसरे में विप्लैश नहीं हो सकता था क्योंकि इनडिफरेंट साइज होना चाहिए, यहां पे दोनों बराबर होते हैं विप्लैश में। So correct option will be option number D. Option number D will be the right answer. PGT 2018 में पूछा गया सवाल है, ध्यान दीजिएगा। अगला सवाल question number 17, special type of red pigment which is present in the eye spot of Euglena and Crustacea is called. What is that special type of red pigment which is present in the eye spot of Euglena and Crustacea? Is it, uh, phycoerythrin, astaxanthin, carotene या फिर xanthophyll? बताइएगा। Kavya, Divya, two different flagellates, yes, clear है ना? मैं देख रहा हूं बहुत कम लोग अब जवाब दे रहे हैं भाई। Only 25 people in the session. Why is that so? क्या प्रेजेंट होता है? यस, इति आपका जवाब बिल्कुल सही। रेड पिगमेंट जो प्रेजेंट होता है दैट इज एस्टाजैंथिन। यूग्लिना के आंख में, आई स्पॉट में जो पिगमेंट प्रेजेंट होती है that is astaxanthin, that is not carotene, xanthophyll और फाइकोएराइथ्रिन। फाइकोएराइथ्रिन रेड एल्गा में प्रेजेंट होती है और फाइकोसाइनिन भी रेड एल्गा में प्रेजेंट होती है। कैरोटिन आपके गाजर वगैरह में प्रेजेंट होती है, ज़ैंथोफिल आपके लीफ पेटल्स वगैरह में प्रेजेंट होती है। अगला सवाल है question number 18, paraflagellar body of Euglena. अच्छा एक बात बताइए, अभी आपने एक सवाल अभी किसी ने बताया कि सर क्वेश्चंस डिफिकल्ट है और कई लोगों ने क्वेश्चन बोला डिफिकल्ट है। आप सब टीचर बनने वाले हो, क्या बनने वाले हो, या स्टूडेंट ही रह जाने वाले हो? आप तो टीचिंग डिपार्टमेंट शायद इसलिए चुना है आप सबने कि आपसे अगर कोई सवाल पूछे तो आप उसको जवाब देने में सक्षम हो पाए, हाँ या ना? मान लीजिए कि कल को मेरा होने वाला संतान, कभी ना कभी तो होगा, अगर मेरा होने वाला ही संतान आपके स्कूल में जाए जहां पे आप टीचर अपॉइंट हुए हो, और चूंकि मैंने उसको कुछ जानकारियां दी होंगी बैक्टीरिया के रेस्पेक्ट में और उसको पूरी इंफॉर्मेशन ना हो, और आप उस स्कूल के टीचर हैं, आप उस स्कूल में बैक्टीरिया पढ़ा रहे हैं और आपसे वो पूछ दे, तो आप क्या जवाब दोगे कि बेटा ये सिलेबस में नहीं है? या आपकी नैतिक जिम्मेदारी बनती है कि चूंकि आप शिक्षक हैं तो आप उसके बारे में कुछ कुछ ना कुछ तो बताओगे, बताओगे ना? तो मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आपको आना चाहिए, मैं ये कह रहा हूं कि बीइंग अ पीजीटी क्लास आपको सीखने की एक दिलचस्पी होनी चाहिए। That what makes you a teacher, यही आपको शिक्षक बनाता है।
Getting my point? Try to understand that. अगला सवाल, paraflagellar body of Euglena helps in locomotion, photoreception, reproduction या ऑस्मोरेगुलेशन, किसमें मदद करता है? तो पैराफ्लैजेलर जो बॉडी होती है यूग्लिना की, that helps in photoreception, क्योंकि पैराफ्लैजेलर बॉडी फोटोसेंसिटिव होती है। जो पैराफ्लैजेलर बॉडी होती है that is photosensitive in nature, ये फोटोसेंसिटिव होती है प्रकृति में, it is photosensitive in nature. Correct option, option number B is the right answer. Clear है? अगला सवाल question number 19, difference between a red sea and a red tide is. Red sea और रेड टाइड में क्या अंतर है? अभी थोड़ी देर पहले आपको नॉक्टिल्यूका और गोनियायोलैक्स वाला एग्जांपल याद है। रेड टाइड गोनियायोलैक्स और सी की चम, सी का सी के समुद्र के पानी का चमकना नॉक्टिल्यूका की वजह से। वही साल को घुमा के सवाल को घुमा के पूछा है कि क्या डिफरेंस है एक लाल सागर और लाल ज्वार के बीच में। Red tide takes place in Red Sea, जो लाल ज्वार होता है वो किसमें आ, आ, होता है? लाल सागर में। It is associated with a cyanobacteria and protist respectively, one is by virus and other by bacteria, और it is associated with Rhodophyceae and diatoms only respectively. फटाफट से बताइए। बायो वाले चाचा जबरदस्त जवाब दे रहे हैं। बेटा क्या आप अपना नाम बता सकते हो और कहां से हो, किस शहर से हो? श्रुति 19 डी बता रही है, कुछ लोगों ने बी बताया है। सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा बेटा। देखो रेड सी और रेड टाइड के बारे में मैं बात करूं ना, तो Red Sea is caused by cyanobacteria, ध्यान दीजिएगा ये सायानोबैक्टीरिया की वजह से होता है। जवाब मैंने आपको बता दिया, इसका जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी। क्रमशः सायानोबैक्टीरिया और प्रोटिस्ट से संबंधित है। और रेड टाइड प्रोटिस्ट में किससे संबंधित है? डाइनोफ्लैजेलेट से संबंधित है। तो आपने जो गोनियायोलैक्स के बारे में पढ़ा, आपने जो गोनियायोलैक्स के बारे में पढ़ा वो इसी में आएगा। जिम्नोडियम भी इसी में आते हैं। मैं स्पीशीज के कुछ नाम लिख देता हूं। सायानोबैक्टीरिया में एक स्पीशीज का नाम है ट्राइकोडेस्मियम, ट्राइकोडेस्मियम जो क्या कराता है? लाल समुद्र का कारण बनता है। और डाइनोफ्लैजेलेट्स की अगर मैं बात करूं तो डाइनोफ्लैजेलेट्स की अगर मैं बात करूं तो इसमें आप आ जाए, आपके लिए स्पीशीज आ जाएंगे गोनियायूलैक्स, इसके अलावा जिम्नोडियम। ये कुछ प्रजातियां हैं जो बिलोंग करती हैं किससे? डाइनोफ्लैजेलेट से, विच कॉजेज रेड टाइड। तो सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होगा।
ठीक है, अगला सवाल question number 20। Saru, don't take any class, race और any society's name, that is very bad. कभी भी लिंचिंग नहीं करते किसी भी चीज की। फाइंड द करेक्ट मैच, सही जवाब बताइए। बैक्टीरिया से सारे सवाल मैंने पूछ लिए, अब आते हैं फंगी यानी कवक के ऊपर। गिल फंगी कौन सी बीमारी, cup fungi, black mould, blue green mould कौन कौन सी बीमारी करती है, जल्दी से बताइए। Life and living Urmi Pedwa, TGT class कब होगी सर, प्लीज रिप्लाई। बेटा टीजीटी और पीजीटी एक साथ। Sir native state UP, working as NEET teacher in Chennai. Oh great, तभी मैं बताऊं your answers are getting perfect. So आप पढ़ा भी रहे हो, आप चेन्नई में पढ़ा भी रहे हो। सो, uh, आप एक आध दिन से, मैं आप कल भी सेशन में थे, आई गेस परसों भी सेशन में थे। How you being a teacher जो कहीं एकेडमिक्स पढ़ा भी रहा है नीट के लिए, जो डॉक्टर्स अपकमिंग डॉक्टर्स बनने वाले हैं, आप एज अ टीचर जब पीजीटी क्लासेस को देख रहे हैं या फिर क्लास के कंटेंट को देख रहे हैं, what is your thought on this? मैंने बता दिया life and living Urmi Pedwa, TGT की क्लासेस मंडे टू सैटरडे 11 बजे और 11 बजे और रात 8 बजे होती है। 11 बजे होती है केमिस्ट्री की और रात 8 बजे होती है बायोलॉजी की। फटाफट से बताइए। देखो गिल फंगी कॉज कराता है trauma, gill fungi causes trauma, trauma is central part, central part को इंफेक्ट करता है। थोड़ा सा डेप्थ में मैं लेके जा रहा हूं। कप फंगी की अगर मैं बात करूं तो पेजाइजा या एस्कोबोलस की स्पीशीज है जिसे हम एपोथिकम कहते हैं। ये कप फंगी एपोथिकम, इसमें आप एग्जांपल ले लेना पेजाइजा का। उसके बाद ब्लैक मोल्ड जो काली फफूंद लगती है वो किसके वजह से होती है, जाइगोफोर की वजह से। तो black mould will go with D, तो सी का हो जाएगा डी, बी का हो जाएगा 5, ए का हो जाएगा 2, ट्रामा। अब बचा क्या, ब्लू ग्रीन मोल्ड। तो blue green mould causes black rust fungi and black rust fungi is due to penicillin. So correct option क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। तो ए का बी, ए का बी किसमें दिख रहा है, इसमें तो डी को तो कैंसिल करो। उसके बाद बी का हमने निकाला है 5, तो बी का 5 किसमें दिख रहा है, इसमें दिख रहा है, ऑप्शन नंबर ए कैंसल्ड। उसके बाद सी का हमने निकाला 4, सी फोर इसमें दिख रहा है, इसमें भी सी फोर है। उसके बाद डी का हमने निकाला है 3, डी इसमें 1 है, इसमें 3। Option number C is the right answer.
Learn throughout life. I filled up TGT and PGT form. Great. And I hope you are learning every day something, something new you are learning it every day, right? So that's a great thing कि we have teachers from the NEET department and medical sciences too. And, uh, don't worry, we, I will try to give all those experiences that I already had in the field of medical sciences as well, है ना? पहले मैं नीट डोमेन का ही फैकल्टी था, मतलब still we have, uh, NEET domain, but I am not getting time to give that much of time to my those students who are nurturing doctors. But yet again, I help them sometimes whenever I get to take marathon sessions. क्योंकि अब आपकी ही रिक्वायरमेंट इतनी ज़्यादा हो गई है टीजीटी और पीजीटी लेवल पे that I give more of the importance to these candidates who are going to be upcoming teachers who are going to nurture the upcoming doctors. तो I think शिक्षक ज़्यादा बनाना और ज़रूरी है, वो शिक्षक जिनके पास ललक हो इन चीजों को जानने और समझने का। और ये सब है कि आपकी वनस्पति और आपकी प्रकृति ही तो है, आपके इर्द गिर्द के ही तो प्लांट्स एंड एनिमल्स हैं। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 21, select the incorrectly matched pair. Mucor mucedo coprophilous होते हैं जो मरे हुए मांस को खाते हैं। Albugo candida facultative parasite, Agaricus bisporus edible basidiocarp, Puccinia graminis tritici black rust fungi. Incorrectly matched इनमें से क्या है? फटाफट से select the incorrectly matched pair. What is incorrect here? Puccinia, what? What is incorrect here? सवाल को अच्छे से पढ़ें, आई, मैं स्क्रीन से हट चुका हूं। अच्छा, what is the difference between obligate and facultative? Obligate is जब नॉर्मल कंडीशंस में, जब फेवरेबल कंडीशंस हो तो हम उसे, अ, ऑब्लिगेट कहते हैं। When conditions are favorable, I don't think it's time, we still have 13 minutes, right? Favorable conditions में हम ऑब्लिगेट कहते हैं, और फैकल्टेटिव कब कहते हैं? जब अनफेवरेबल कंडीशंस होता है, जब कंडीशंस अनफेवरेबल हो जाएं, ठीक है। तो Mucor mucedo is coprophilous, this is correct. Agaricus bisporus is edible basidiocarp, this is also correct. Puccinia graminis causes black rust, that is also correct. But Albugo candida is not a facultative parasite, it is an obligate parasite. That means it feeds on living organism, जीवित जीवों के ऊपर से पोषण ग्रहण करता है, सामान्य परिस्थितियों में। कुछ ऐसे भी जीव हैं जब उनकी परिस्थितियां सामान्य नहीं रहती, when the conditions are not favourable, then they in under unfavourable conditions अपने प्रवृत्ति को बदल लेते हैं। जैसे कुछ पैरासाइटिक बैक्टीरिया हैं वो सैप्रोफाइटिक हो जाते हैं जब उन्हें लिविंग ऑर्गेनिज्म नहीं मिलता, तो वैसे पैरासाइट जो लिविंग ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड करते हैं और उन्हें अगर लिविंग ऑर्गेनिज्म ना मिले तो वो सड़े गले पदार्थों से भी काम चला ले, तो उसे हम कहते हैं फैकल्टेटिव सैप्रोट्रॉफ, लेकिन है वो पैरासाइट। सिमिलरली एक जो सैप्रोट्रॉफ है जो डेड एंड डिकेइंग प्लांट्स पे डिपेंड करता है अपने न्यूट्रिशन के लिए, उसको अचानक से अगर डेड एंड डिकेइंग कुछ सब्सटेंसेस ना मिले तो वो उसके लिए अनफेवरेबल कंडीशन हो गया। In such a scenario what it does, it depends on living organism. तो अगर कोई ऐसा जीव है जिसके अंदर ये प्रवृत्ति है कि सड़ा गला पदार्थ ना मिला तो वो फिर जीवित जीव पे आश्रित हो जाए, then they are called facultative parasite, जबकि है वो saprotroph. Getting my point, is that clear? चलिए अगला सवाल, क्वेश्चन नंबर, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number B. Option number B is incorrectly matched. Next question, question number 22, fungi differs from bacteria in. अब फटाफट से बता दिए, ये तो बड़ा आसान सा सवाल है। Fungi differs in from bacteria in, fungi कवक से अलग कैसे है? फटाफट, फंगी और बैक्टीरिया में डिफरेंस क्या है? जब बैक्टीरिया को पढ़ते हो तो आप उसमें फ्लैजेला की काफी स्ट्रक्चर पढ़ते हो। You study about the peritrichous flagella, you study about the amphitrichous flagella, you study about the cephalotrichous flagella, you study about atrichous flagella, monotrichous flagella. कितने तरीके के फ्लैजेलर स्ट्रक्चर्स के बारे में आप पढ़ते हो बैक्टीरिया में, लेकिन क्या कवक में आप पढ़ते हो? कवक में भी आप मोड ऑफ न्यूट्रिशन पढ़ते हो, बैक्टीरिया में भी मोड ऑफ न्यूट्रिशन पढ़ते हो, तो ऑप्शन नंबर ए नहीं होगा। कवक having नाग in cell wall, fungi differs from bacteria having नाग इन सेल वॉल, नो, वो तो बैक्टीरिया में है, कवक में थोड़ी है, तो ऑप्शन नंबर बी भी नहीं होगा। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? ये ऑप्शन सही था, लेकिन यहां पे बैक्टीरिया डिफर्स फ्रॉम फंगी लिखा होता तो समझ में आता, लेकिन यहां बोला फंगी डिफर्स फ्रॉम, तो फंगी में नागन नामा थोड़ी है, ये तो बैक्टीरियल सेल वॉल में प्रेजेंट है, तो ऑप्शन नंबर बी भी नहीं होगा। लेकिन फंगी में देखें तो फ्लैजेला है, फ्लैजेलर स्ट्रक्चर नहीं देखने को मिलता, लेकिन बैक्टीरिया में देखने को मिलता है, तो इस यही मेजर डिफरेंस है। And reserve food material as glycogen that is also not present within fungi, so incorrect, जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, कशाभिका संरचना, दैट इज फ्लैजेला, तो option number C will be the right answer. Next question, fruiting body in Aspergillus, जिसे हम पेनिसिलियम की प्रजातियां भी कहते हैं, is known as cleistothecium, apothecium, perithecium या फिर एस्कस, किस नाम से जाना जाता है? फटाफट।
Fruiting body in Aspergillus, Aspergillus में जो फ्रूटिंग बॉडी है in which belongs to the Penicillium family, या एस्परजिलस में ले लो या पेनिसिलियम में ले लो, ये दोनों स्पीशीज सेम नहीं है, ध्यान रखना। Penicillium Aspergillus, they belong to the same kind of fungi but they are not similar fungis, समझ रहे हो ना? सेम टाइप में, सेम ब्रांच में, सेम क्लास में। जैसे कॉमन कोल्ड जिस वायरस से होता है वो भी एक टाइप ऑफ कोरोना वायरस है, और कोविड नाइनटीन भी एक कोरोना वायरस है, उसमें आपने कई सारी प्रजातियाँ देखी, यस और नो? सो वही कहा जा रहा है कि फ्रूटिंग बॉडी एस्परजिलस में कैसी होती है? It is cleistothecium, apothecium, perithecium या एस्कस। फटाफट। रोशनी का जवाब है ऑप्शन नंबर डी और आपका जवाब ऑप्शन नंबर डी गलत है। पेरिथीसियम भी नहीं होगा, बचा ए और बी। अब बताइए, बायो वाले चाचा का जवाब है तेईस का वन और आपका जवाब बिल्कुल सही है। Can you can you give the reason कि वन क्यों सही है, या मैं बताऊँ? बायो वाले चाचा, our NEET teacher from Chennai, क्या आप बता रहे हैं कि वन क्यों सही है? Can you give the answer? Because ascocarp is present in Aspergillus. Fruiting body in Aspergillus is called ascocarp, and Penicillium में इसी फ्रूटिंग बॉडी को हम क्लिस्टोथीसियम कहते हैं। That is why option number A is the correct option. अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 24, द फेमस आयरिश फमीन। बहुत ही आसान सा सवाल टीजीटी लेवल का। The famous Irish famine is related to a disease of potato which is known as late blight of potato, early blight of potato, dry rot of potato और पोटैटो स्कैब। किस नाम से जाना जाता है? What does, what does Irish famine, which is a disease caused in potato, also known as? फटाफट से बताइए, A, B, C और D. Question number 24. Yes, it is saucer shape. Cleisto is means close and that is why it is saucer shaped, है ना? The correct answer will be A, B, C और D. श्रुति को भी कहना पड़ेगा, श्रुति कह रहा हूं, शिवानी, you are performing well, आप अच्छा पढ़ाई कर रहे हो, मैं मुझे कहना पड़ेगा। बाकी सारे बंदों में मैं देख पा रहा हूं कि Iti is also responding, Anjali is also responding, Shruti is also responding, even Neelam. But Shivani, आपका जवाब very close to good answers है and we have our NEET teacher, वो तो खैर अच्छा जवाब दे ही रहे हैं। ऐसे सारे लोग कोशिश करो, थोड़ा सा पढ़ो तो आपको समझ में आएगा। It is cause, it causes late blight of potato, है ना, आलू में देर से लगने वाला झुलसा रोग कॉज करता है, जिसे हम आयरिश फमीन के नाम से जानते हैं। क्यों? आयरलैंड में आया हुआ था। Option number A is the right answer. अगला सवाल, आयरलैंड का वैसे कैपिटल डबलिन है। A dolipore septum is a characteristic feature of, dolipore किसे कहते हैं?
डोलीपोर सेप्टम मौजूद होता है बेसी, ओहो जवाब ही दे दिया मैंने। चलिए जल्दी से बताइए क्या होगा जवाब। Dolipore septum is a characteristic feature of phycomycetes, ascomycetes, basidiomycetes या जाइगोमाइसेटिस। अरे इन्हीं को sac fungi, bracket fungi, cup fungi, imperfect fungi के नाम से जानते हो, जिन्हें रटा दिया गया है और आज तक रटते चले आए हो। रट के कुछ फायदा नहीं होने वाला। आप ही कह रहे थे ना आप सब में से कि sir CSIR NET life sciences start कराइए। सीएसआईआर नेट लाइफ साइंसेस तभी स्टार्ट कराऊंगा ना जब आपकी रुझान इन सब सेक्शंस में अच्छी हो जाएगी। आप पीजीटी के क्लासेस को ढंग से नहीं अटेंड कर पा रहे हैं तो क्या आप नेट लाइफ साइंसेस की तैयारी करोगे? This is the reason why I am not being able to make a decision कि whether I should start NET CSIR or not. If you all are interested for CSIR NET Life Sciences, then I will surely start classes for CSIR 2. फटाफट से क्वेश्चन नंबर 25 का जवाब दिया है दिव्या ने सी, और आपका जवाब सी बिल्कुल सही है। It, it is a characteristic feature of Basidiomycetes, है ना, डोलीपोर सेप्टम। ठीक है, अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 26, which one of the following combination of characters is correct for given fungal group? तो एल्गल फंगी के लिए कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स दिया गया है, कंजुगेटिंग फंगी के लिए कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स दिया गया है, कुछ सैक फंगी के लिए दिया गया है और कुछ क्लब फंगी के लिए दिया गया है। इसमें से कौन सा कैरेक्टरिस्टिक दिए गए कवक के समूह के लिए सही है? फटाफट से बताइए क्या होगा सवाल, ए, बी, सी या D. Priyanshi CSIR chemical sciences की उसकी भी स्टार्ट होगी, डोंट वरी। फटाफट से बताइए ए, बी, सी और डी, करेक्ट कौन सा है? A B C D all, क्या बात करते हैं। फटाफट से बताइए what will be the correct answer. The correct answer is option number C, sac fungi. Sac fungi में सेप्टेट माइसीलियम होता है, they have ascogonium within, they have a crozier stage, meiospores as act as ascospores, and they have shorter dikaryophase. Correct option will be option number C. बाकी जो भी characteristics दिए गए fungal group के लिए लिखे हैं, they are wrong. Sac fungi में ही septate mycelium होती है, they have ascogonium, they have a crozier stage, they have, uh, meiospores which act as ascospores, and they have a shorter dikaryophase. So correct option is option, option number C. अगला सवाल question number 27, find set of edible basidiocarps. जो एडिबल बेसिडियोकार्प्स हैं खाने योग्य, उनके करेक्ट सेट को पता लगाना है। Agaricus pleurotus, Agaricus morchella, Volvariella tuber, Amanita और मॉर्केला। क्या होगा जवाब फटाफट से?
देखो वोल्वारिएला, ये जो देख रहे हो ये खाने योग्य होता है। एगैरिकस को देख रहे हो, ये भी खाने योग्य होता है। तो जो खाने योग्य है मैं उसको रेड से मार्क कर रहा हूं, ठीक है ना। और प्लूरोटस ये भी खाने योग्य होते हैं। तो आपने खाने योग्य किसको देखा? पहले ऑप्शन में जो पेयर्ड है वही खाने योग्य है। Amanita is non edible, toxic होते हैं। मॉर्सेला टॉक्सिक, ट्यूबर टॉक्सिक। लेकिन अगर कोई खाने योग्य है तो वो है Agaricus, Pleurotus and Volvariella. So correct option goes to option number A. ये वो बेसिडियोकार्प्स हैं, ये वो फंगी हैं जिन्हें हम खा सकते हैं। So correct option goes to option number A. अगला सवाल क्वेश्चन नंबर, यस, मॉर्सेला और tuber are edible, non edible? They are also edible, but they are, they don't belong to basidiocarp, they are ascocarp. Morchella भी एडिबल है, लेकिन मॉर्सेला और ट्यूबर मैंने यहां पे कैंसिल बेसिडियोकार्प के रिस्पेक्ट में किया बेटा, नॉन एडिबल के रिस्पेक्ट में नहीं किया। इस बात का थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। अमानिटा एडिबल नहीं है, लेकिन मॉर्सेला और ट्यूबर ये एडिबल हैं, लेकिन दे बिलोंग टू एस्कोकार्प्स। मैं इनको गोल कर देता हूं ताकि आप सबको दिक्कत ना हो। तो ट्यूबर की बात करें और मॉर्सेला की बात करें तो they are edible, but they are edible ascocarps. ये भी एडिबल फंगी हैं लेकिन एस्कोकार्प में एडिबल हैं। और Pleurotus, Agaricus, Volvariella, they are edible basidiocarps. Yes, bio वाले चाचा ने भी यही जवाब दिया है। अगला सवाल question number 28, read the statements carefully. Statements को ढंग से पढ़ें और जवाब दें। Hartig net is a network of intracellular mycelium of Boletus. Ectomycorrhiza forms 10% of total mycorrhiza. Fungal partner of endomycorrhiza belong to Zygomycetes और Phycomycetes. कौन सा बयान सही है? Only A and C are correct, only B and C are correct, only C is correct या all are correct? Yes, morels के नाम से ही जानते हैं, कॉमनली उसे मोरेल्स के नाम से जाना जाता है। फटाफट से बताइए what will be the correct answer. Hartig net जो होता है ना, ये एक नेटवर्क होता है, जाल होता है किसका? बेसिडियोमाइसेटिस का, ब्रैकेट फंगी, बेसिडियोमाइसेटिस की एक नेटवर्क होती है जिसे हम हार्टिग नेट कहते हैं। तो एक्टोमाइकोराइजा में, इन एक्टोमाइकोराइजा हार्टिग जो नेट होती है that is a network of basidiomycetes and it is find in Pinus root.
और ये जो है यहां क्या लिखा है, इन माइसेलियम ऑफ बोलेटस, जबकि ये प्रेजेंट कहां होती है? ये जो बोलेटस लिखा है ना ये रॉन्ग है। It is a network of basidiomycetes which is present in Pinus root. दूसरा और तीसरा सही है, पहला बयान जो है वो गलत है, ध्यान रखिएगा। Ectomycorrhiza forms 10% of total mycorrhiza, this is wrong और right? Yes, this is right, this is not wrong. Wrong तो पहला था जो बता दिया, and this is the right statement. And fungal partner of endomycorrhiza belongs to zygomycetes of phycomycetes, बिल्कुल सही। तो only A and C are correct, गड़बड़ हो जाएगा। Only B and C are correct, बिल्कुल सही। All are correct is wrong and only C is correct is also wrong. Correct option is option number B. What is Hartig net? Hartig net is a network of Basidiomycetes present in Pinus root. और यहां लिखा था Hartig net is network of intracellular mycelium of Boletus which is a species of fungi, but that is not the correct option. अगला सवाल question number 29, symptom not seen in plants due to virus is. अब वायरस से एक आधे सवाल बताइए। Symptoms which is not seen in plants due to virus is mosaic formation, leaf rolling and curling, yellowing, vein clearing या root knot. What will be the right answer? Not seen in plants due to virus. देखो विषाणुओं की वजह से लीफ रोल्स भी आते हैं, कर्लिंग भी आता है, वायरस की वजह से मोजाइक फॉर्मेशन डिजीज भी होती है, वायरस की वजह से येलोइंग भी हो जाती है, वेन क्लियरिंग भी हो जाती है, लेकिन रूट नॉट वायरस की वजह से नहीं होता। Option number D will be the right answer. ठीक है, कोई दिक्कत? Root knot is not seen, option number D is the right answer. अगला सवाल और आखिरी सवाल आज के इस सेशन का, question number 30, virus possess all the following properties except. Virus में सारे गुण हैं सिवाय एक के, वो क्या है? ए, बी, सी या डी? यहां लिखा है they are non cellular organisms, बिल्कुल सही। जब इन्हें शिकार मिलता है तो ये बॉडी को एग्जिबिट करते हैं, otherwise they are non living. Capsid protects nucleic acid, ये भी सही है। Possess both DNA and RNA, this is incorrect because या तो डीएनए होगा या तो आरएनए होगा। Have inert crystalline structure outside living cells, बिल्कुल सही। लिविंग सेल के बाहर they have a crystalline structure, लेकिन जैसे उन्हें एक लिविंग बॉडी मिलती है बस उसको अपना घर बना लेते हैं और फिर अपनी बढ़ोतरी कराने लगते हैं। But in virus they will have either DNA और RNA, so correct option will be option number B. Divya इसका भी गलती करा, डी लिखा है आपने। 30 the correct answer is option number B. Option number B will be the right answer. उनमें डीएनए और आरएनए दोनों होते हैं, ये गलत है क्योंकि बोला है कि एक्सेप्ट, तो possess both DNA RNA, no, they have either DNA और आरएनए। तो these, uh, these were the 30 important questions at PGT level. And, uh, ये कह सकते हो कि DSSSB में टीजीटी का पेपर अगर 2018 का देखो, 2018 का देखोगे ना, तो ऐसे कुछ सवाल पूछे गए थे। 2018 में जो एग्जामिनेशन हुई थी DSSSB TGT natural science की, उसमें क्वेश्चंस ट्वेल्थ के 65 टू 70% थे, इलेवन ट्वेल्थ के, and 20 to 22% were from graduation and post graduation parts, जो कि आज मैंने डिस्कस कराया है। 2021 में जो पेपर हुआ उसमें सबसे ज्यादा क्वेश्चन 6 टू 10th पार्ट से पूछे गए, लगभग 85%। So again is the alternative year, that is 2023 में आज 10 जुलाई से स्टार्ट हो रही है, टेंथ ऑफ जुलाई से स्टार्ट हो रही है आपकी पीजीटी की बैच। तो अगर आप पीजीटी की प्रिपरेशन करना चाहते हैं और टीजीटी की भी प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो पीजीटी की बैचेस लाइव हो रही है और टीजीटी की भी बैचेस लाइव हो रही हैं 10 जुलाई से। तो आपको करना क्या है, you need to join this teaching का महापैक। इसको आप परचेज करिए, परचेज टीचिंग का महापैक कहां से, adda247 ऐप से। adda247 ऐप को डाउनलोड करिए। adda247 ऐप को डाउनलोड करने के बाद go to the department and your department will be, आपकी डिपार्टमेंट क्या होगी, टीचिंग। और टीचिंग डिपार्टमेंट में बहुत सारे आपको बैचेस दिखेंगे। सिर्फ और सिर्फ आपको टीचिंग का महापैक लेना है, बिकॉज ये वही महापैक है जिसमें DSSSB, Bihar, CTET and all other teaching examination at all levels, PRT, TGT, PGT सभी आपको मिल जाएगा। एंड डिस्काउंट के लिए 77% मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए use this coupon code for discount on your, uh, course. और रोजाना जो आपकी क्वेश्चन प्रैक्टिस सेशन होती है मंडे टू सैटरडे, ध्यान रखिएगा 11 AM केमिस्ट्री के लिए होती है एंड 8 AM बायोलॉजी के लिए होती है, and it happens on your one and only TGT PGT Adda247 channel. I hope you have learned and experienced a lot of questions which were new to you, जो नए थे और काफी सारी नई चीजें आज के आप इस 30 सवालों से सीखे हो। With this, I am ending my session here. Please do like and share this session and discuss these questions. जो भी आज आपने सीखा वो अपने बच्चों से, अपने मित्रों के बीच डिस्कस करिए कि क्या तुम ये जानते थे, क्या तुम ये जानते हैं। या कल वाईटी है, यस कल वाईटी है। कल वाईटी की आपकी टाइमिंग मैं बता देता हूं। टुमारो जो आपकी वाईटी की टाइमिंग रहेगी, संडे की मैराथन है। Tomorrow I will be live on TGT PGT channel from 10 AM to 12 noon. 10 बजे से 12 बजे दिन तक मैं क्या रहूंगा, लाइव रहूंगा आपके लिए। तो कल 2 घंटे में आपको दूंगा।
ठीक है, जिसमें एक घंटे केमिस्ट्री रहेगी और एक घंटे आपकी बायोलॉजी की रहेगी। ठीक है, कल रैपिड फायर क्वेश्चंस होंगे, ज्यादा डिस्कस नहीं करूंगा। A B C D E F G ऐसे चलेगा, इसका ए, इसका बी, इसका सी, इसका T. Topic, next topic for Monday मैं आपको बता सकता हूं। संडे मैराथन्स के कोई टॉपिक नहीं होते, they are rapid fire MCQs. Monday की आपकी केमिस्ट्री की टॉपिक है पीरियोडिक टेबल, बायोलॉजी की टॉपिक है आपकी plant kingdom. So be prepared. I hope you have enjoyed this session. Do like and share this session to everyone you know. Jai Hind, Jai Bharat. Thank you.